प्यारे बच्चों, कक्षा दसवीं, विषय Sanskrit में आप सबका हार्दिक अभिनंदन। अभ्यासवान भव, पाठ नौ, अव्ययाः को हम लोग पढ़ेंगे। ध्यातव्याः नियमाः, ध्यान देने योग्य नियम। अव्यय शब्दानां धातुरूपाणि शब्दरूपाणि न प्रचलन्ति। अव्यय शब्दों का धातुरूप या शब्दरूप नहीं चलते हैं। अव्यय शब्दानां रूपम रूप परिवर्तनम न भवति। अव्यय शब्दों का रूप परिवर्तन नहीं होता है। अव्यय शब्दानां प्रयोगाः समान रूपेण भवन्ति। अव्यय शब्दों का प्रयोग समान रूप से होता है। पुल्लिंग हो या स्त्रीलिंग हो, सब में एक जैसा ही प्रयोग किया जाता है। कुछ उदाहरणों से यहाँ पर हम लोग समझेंगे। वाक्यों में अव्यय शब्दों का प्रयोग है, मंजूषा में शब्द दिए हुए हैं, उनका वाक्यों में प्रयोग करके कैसा अर्थ होगा उसको समझेंगे। अव्यय शब्दों को वाक्यों में समझने के लिए अव्यय शब्दों का अर्थ अवश्य याद कर लेना चाहिए। इस पाठ में अव्यय शब्द दिए हुए हैं, उनका अर्थ भी दिया हुआ है। उन अर्थों को पढ़ लिया करें जिससे कि याद हो जाए। मम गुरुः ननु भगवान वाल्मीकि ही। मेरे गुरु निश्चय ही भगवान वाल्मीकि हैं। कह एवं भणति, कौन ऐसा कहता है? कुपिता सा उच्चैः वदति, गुस्से में वह जोर से बोलती है, ऊंचे आवाज में बोलती है। त्वं तत्र गच्छ, तुम वहां जाओ। यूयं चापलम मा कुरुत, तुम सब चंचलता मत करो। कृषिवलः बहुवारं प्रयत्नम अकरोत्, किसान ने बहुत बार कोशिश किया।
तथापि वृषः नोत्थितः, तब पर भी बैल नहीं उठा। कृषकः बलिवर्दम बहुधा पीडयति। किसान बैल को अनेक बार पीड़ा देता है। बहूनि अपत्यानि में सन्ति, मेरे बहुत सारे पुत्र हैं। इति सत्यम, ऐसा सत्य है। सर्वेषु अपत्येषु जननी तुल्यवत्सला एव, सभी पुत्रों में माँ माँ का प्रेम समान ही होता है। सर्वत्र जलोपप्लवः संजातः, सब जगह पानी ही पानी हो गया है। तो बच्चों, पुनः मैं आपको बता रहा हूं कि अव्यय शब्दों का अर्थ याद करें और वाक्यों में अव्यय शब्दों को किस प्रकार से आप प्रयोग करेंगे तब जो है आपको समझ में आ गया, आ जाएगा। तो इसलिए यही पाठ हम समाप्त करते हैं। धन्यवाद। कल फिर पुनः Sanskrit कक्षा में मिलेंगे।